तो हेलो एवरीवन, welcome back. अगर फिर से कुछ स्वागत है एक न्यू सेशन में। आज हम लोग डिस्कस करेंगे दोस्तों क्रिकेट रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। ये हमारा पार्ट टू है दोस्तों, पार्ट वन हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, नहीं देखे हो तो देख लीजिएगा, आपको नीचे लिंक मिल जाएगा। बात करें दोस्तों, यदि TATA steel Apprentice का आप लोग तैयारी करना चाहते हो, आप यदि सच में क्रैक करना चाहते हो tata apprentice, तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देखोगे तो हर एक हर एक साल हर एक बार आप लोगों को क्रिकेट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। तो वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे रखे हुए हैं। तो ध्यान ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे पहला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पूछ रहा है कि भारत में पहला क्रिकेट क्लब किस शहर में स्थापित किया गया था। In which city was the first cricket club established in India. काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। तो कहाँ पे किया गया था, तो याद रखिएगा कोलकाता में किया गया था। कहाँ पे, तो कोलकाता में। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है। और यदि आप लोग से ईयर पूछा जाए कौन सा ईयर में किया गया, तो याद रखिएगा सेवेंटीन नाइन्टी टू में किया गया था, ठीक है। कहाँ पे, तो कोलकाता में, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पूछ रहा है आईपीएल का पहला संस्करण किस वर्ष खेला गया था। In which year was the first edition of IPL played, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आईपीएल से भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको पता है कि दो हज़ार आठ में पहला आईपीएल खेला गया था। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पूछ रहा है कि आईपीएल में ऑरेंज कैप किससे संबंधित है। आपको पता है कि आईपीएल में ऑरेंज कैप पर्पल कैप काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, तो याद रख लीजिएगा ऑरेंज कैप किसको दिया जाता है, तो हाईएस्ट रन स्कोरर को दिया जाता है। इस बार किसको मिला है, तो जॉस बटलर को मिला है, ठीक है। और वहीं पर्पल कैप किसको मिला है, तो चहल को मिला है। और इमर्जिंग प्लेयर अवार्ड किसको मिला है, तो उमरान मलिक को मिला है। और कौन सी टीम आईपीएल दो हज़ार बाईस जीती है, गुजरात टाइटंस। रनर अप कौन रही थी, तो राजस्थान रॉयल्स। ये सब आपको इंपॉर्टेंट है जो कि आपको याद रखना होगा आईपीएल से रिलेटेड। चलिए क्या पूछ रहा है कि बीसीसीआई की स्थापना किस वर्ष हुई थी, BCCI was established in which year. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो इसका सही आंसर क्या होगा, तो इसका सही आंसर होगा आपका उन्नीस सौ अट्ठाईस में, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, नाइनटीन ट्वेंटी एट को हुआ था, ठीक है, बीसीसीआई का स्टेब्लिश, ठीक है। स्थापना कब हुआ था बीसीसीआई का, तो उन्नीस सौ अट्ठाईस में, ठीक है। देख लीजिएगा। अगला आ, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पूछ रहा है कि बीसीसीआई का मुख्यालय कहाँ स्थित है, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, where is the headquarter of BCCI located, तो कहाँ पे है, तो याद रख लीजिएगा मुंबई में है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल आपका करेक्ट है, मुंबई में है। ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स क्या है कि बीसीसीआई के पहले अध्यक्ष कौन थे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रख लीजिएगा आर ई ग्रांट गोवन। और अभी कौन है, तो सौरभ गांगुली है। याद रख लीजिएगा अभी यदि पूछा प्रेजेंट में कौन है, तो सौरभ गांगुली है। पढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन क्या पूछ रहा है कि एशेज सीरीज किन दो देशों के बीच खेली जाती है, Ashes series is played between which two countries, तो याद रख लीजिएगा इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है कि इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेली जाती है एशेज सीरीज, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी टीम एशिया कप का हिस्सा नहीं है। Which of this following team is not a part of Asia cup. काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो याद रख लीजिएगा आपका वेस्ट इंडीज़, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल आपका करेक्ट करेक्ट आंसर कि वेस्ट इंडीज़ आपका पार्ट नहीं है किसका, तो एशिया कप का, ठीक है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की तरफ। उससे पहले दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए दोस्तों। देखिए अगला क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन पूछ रहा द वॉल के नाम से किस खिलाड़ी को पहचाना जाता, which player is known by the name of the wall, ठीक है। तो याद रख लीजिएगा द वॉल के नाम से कौन जाना जाता था दोस्तों, तो याद रख लीजिएगा इसका सही आंसर होगा आपका राहुल द्रविड़, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोग नीचे comment कीजिएगा कि कैप्टन कूल के नाम से कौन खिलाड़ी प्रचलित है, ठीक है। इसका आंसर आप लोग नीचे comment कीजिएगा, काफ़ी इजी क्वेश्चन है दोस्तों। वन पूछ रहा है कि पहली आईसीसी टेस्ट वर्ल्ड चैंपियनशिप का खिताब किस टीम ने जीता था, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Which team won the first ICC test world championship title, किसने जीता था, तो याद रख लीजिएगा न्यूजीलैंड ने जीता था, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उसी से रिलेटेड और एक क्वेश्चन है दोस्तों कि पहली आईसीसी टेस्ट वर्ल्ड चैंपियनशिप का फाइनल किन दो टीमों के बीच खेला गया था, तो किन के किन के बीच खेला गया था दोस्तों, तो इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच खेला गया था। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है दोस्तों। देखिएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री क्या पूछ रहा है कि वर्षा बाधित क्रिकेट मैच में हार जीत का परिणाम किस नियम से निकाला जाता है, ठीक है। तो याद रख लीजिएगा डकवर्थ लुईस नियम से, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है साथियों। ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जनरली इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाता है स्टेडियम से, ठीक है। तो यहाँ पर पूछ रहा है कि शारजा स्टेडियम कहाँ पे स्थित है, where is the Sharjah stadium located, तो याद रख लीजिए यूएई में है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है कि यूएई में है, ठीक है, याद रख लीजिएगा शारजा स्टेडियम। देखिएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पूछ रहा है कि देखिए जो बीमर शब्द किस खेल से संबंधित है, the word beamer is related to which sport, याद रख लीजिएगा। तो इसका सही आंसर क्या होगा आपका, क्रिकेट से रिलेटेड है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है। तो ध्यान दीजिएगा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग से पूछा जा सकता है इस साल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स पूछ रहे थे Shane Warne century my top hundred test cricketers किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक है, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रख लीजिए ये किसने लिखा है दोस्तों, शेन वॉर्न ने लिखा है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है साथियों। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, ध्यान दीजिएगा next question, question number thirty seven पूछ रहे देखिए मैथ्यू हेडन किस देश के क्रिकेटर हैं, Matthew Hayden is a cricketer from which country, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, तो फटाफट इसका आंसर बताइएगा यदि आपको पता है तो। तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन क्या पूछ रहा है दोस्तों कि प्रेमदास स्टेडियम किस देश में स्थित है, in which country is the Premadasa stadium located, कहाँ पे है दोस्तों, तो आपको पता होना चाहिए कि ये आपका श्रीलंका में है। कहाँ पे है, तो श्रीलंका में स्थित है, ठीक है। कौन, तो प्रेमदास स्टेडियम, ठीक है।
बढ़ क्वेश्चन नंबर थर्टी एट यहाँ पे पूछा दोस्तों, ईरानी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? ईरानी जो ट्रॉफी है किस खेल से संबंधित है दोस्तों? तो आपका क्रिकेट से संबंधित है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका करेक्ट है। दोस्तों इस टॉपिक के ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, तो उस वीडियो को जाकर देख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, पूछ रहा देखिए एशेज सीरीज के अंतर्गत कौन से फॉर्मेट की क्रिकेट खेली जाती है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, तो याद रख लीजिएगा टेस्ट क्रिकेट खेली जाती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है दोस्तों। दोस्तों आज का सेशन का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी पूछ रहा है कि भारत की प्रथम महिला अंपायर कौन थी? Who was the first female umpire of India, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ध्यान दीजिएगा। इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, आपका अंजलि राय, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है दोस्तों। आई होप आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।